Hello everyone, welcome back to our channel Baljeet sir. Dear student, जैसा कि आप सब जानते हैं कि final years exam final year students की ओर से advocate Alakh Alok Srivastava जी ने Supreme Court में याचिका दायर की है यूजीसी के अगेंस्ट, जिसका जिसकी सुनवाई जो है वो 27 जुलाई 2020 को होने वाली है, सोमवार को, दो दिन बाद। दोस्तों, लेकिन उससे पहले advocate Alok Srivastava जी ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि यूजीसी ने अंतिम वर्ष के छात्रों को सिर्फ दो विकल्प दिए हैं। यूजीसी ने अंतिम वर्ष Final ईयर स्टूडेंट्स को सिर्फ दो ही ऑप्शन दिए हैं। पहला, परीक्षा देने जाओ खुद या फिर परिवार कोरोना संक्रमित हो जाए तो महंगा इलाज कराओ या फिर मारे जाओ। दोस्तों, ये बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन है जिसमें यूजीसी ने 6 जुलाई 2020 को गाइडलाइन जारी किया था कि नहीं, आपको final year exam देना ही होगा, जो कि सितंबर 30 तक के, सितंबर 30 या सितंबर के एंड तक कंडक्ट करना ही चाहिए, जिस पर कुछ स्टेट गवर्नमेंट ने इसके अगेंस्ट क्वेश्चन रेस किया था। लेकिन उसके बाद में यूजीसी ने स्टेट गवर्नमेंट को वार्न करते हुए ये कहा था कि आप सिर्फ स्कूल एंड हायर सेकेंडरी तक के ही डिसीजंस आपके पास लेने के राइट्स हैं, डिग्री कॉलेज के आपके डिग्री कॉलेज और जो पीजी के कोर्सेज हैं उसके राइट्स आपके पास नहीं है। और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन दिया है, दूसरा ऑप्शन है परीक्षा छोड़ दो, या तो एग्जामिनेशन में मत जाओ आप, फिर इस साल नौकरी और नामांकन के अवसर भी छोड़ दो। मीन्स दोस्तों, यूजीसी की तरफ से सिर्फ दो ही ऑप्शन मिले हैं Final ईयर स्टूडेंट्स की को। पहला है या तो परीक्षा देने जाओ या तो खुद संक्रमित हो जाओ, ठीक है, कोविड नाइन्टीन के शिकार हो जाओ, और उस खुद हो जाएंगे तो फिर परिवार को तो ऑटोमेटिक होना ही है, ठीक है, क्योंकि हम तो परिवार के साथ में ही रहते हैं, कुछ बच्चे जो हॉस्टल वगैरह में रहते हैं। और या तो दूसरा ऑप्शन ये है कि या तो आप परीक्षा ही मत दो, आपका साल पूरा वेस्ट होगा। दोस्तों, ये यूजीसी ने सिर्फ दो जो ऑप्शन है Final ईयर स्टूडेंट्स को के लिए छोड़े हैं। अब आगे उन्होंने लिखा है, इस अन्याय के खिलाफ हमें Supreme Court से न्याय ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, ये इस उम्मीद में लिखा है advocate Alakh Srivastava जी ने कि जो 27 जुलाई को सोमवार को जो सुनवाई होने वाली है उसमें भरोसा दिलाते हुए कि हमें Supreme Court से न्याय ज़रूर मिलेगा और यूजीसी ने जो रिजिड और जो एडमिट जो उन्होंने रिवाइज गाइडलाइन जारी किए हैं उस पर वो विचार करके अपने गाइडलाइंस में चेंजेस लाएं और जो भी डिसीजन ले वो Final ईयर स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट में ही हो। दोस्तों, ऐसी एजुकेशन अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर करिए और अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.